Hello everyone, I am Ankit Kumar and I welcome you all to Education Circuit. और आज हम AFCAT 1 2022 के ट्वेल्थ ऑफ फरवरी को जो क्वेश्चंस पूछे गए थे, जो आपकी सेकंड Shift में क्वेश्चंस पूछे गए थे, जो कि आप लोगों ने उन एस्पिरेंट्स ने भेजे थे जो लोग इस Shift में इस एग्जाम को देकर आए थे, हम उन सभी क्वेश्चंस को देखेंगे, उनका हम सॉल्यूशन देखेंगे, यानी कि हम सेकंड Shift का सॉल्यूशन देखेंगे सभी सेक्शंस का। Okay, GK, English, reasoning and mathematics, right. देखो जैसा कि हमने बहुत मेहनत करी थी मैथमेटिक्स में, हमने बहुत स्पेशली बहुत अच्छे से फोकस किया था, तो मैथमेटिक्स वॉज बैंग बैंग, बच्चों की मैथमेटिक्स वॉज बैंग बैंग। जो भी हमने कॉन्सेप्ट कवर करे थे अपनी सीरीज़ में, ओनली हमने नाइन टेन वीडियोज़ कवर करी थी। नाइन टेन वीडियोज़ में हमने ऑलमोस्ट सारे मैथमेटिक्स के कॉन्सेप्ट को समझा था, जो भी मेन मेन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं जिनसे कि क्वेश्चन पूछे जाते हैं, राइट। और देखो जितने भी आपके क्वेश्चन आए हैं AFCAT के एग्जामिनेशन में, उनमें से एट्टी फाइव परसेंट जो क्वेश्चन आए हैं वो सभी उन्हीं सिनेरियोज से आए हैं, उन्हीं कॉन्सेप्ट से आए हैं जो कि हमने क्लासेस में कवर करे थे, राइट। देखो जो लोग देखा आए हैं उनको पता चल गया होगा। मैंने देखो आपको बोला था कि जिस दिन आप एग्जामिनेशन में बैठे होगे उस दिन आप याद कर रहे होगे कि हाँ भाई कोई शख्स आया था हमारी ज़िंदगी में। देखो एग्जाम में जितने भी क्वेश्चंस थे उनमें से 85% जो क्वेश्चंस थे वो सभी उन्हीं में से थे, राइट। और बच्चों को कोई भी दिक्कत नहीं हुई। Just after finishing the examination I got a lot of messages from a lot of aspirants, ठीक है, कि सर मैथमेटिक्स में कोई दिक्कत नहीं हुई और जीके में तो गजब ही हो गया, ठीक है, जीके में तो गजब ही हो गया। जो मैंने एकदम सीधे सीधे क्वेश्चन आपको बताए थे, मैंने बहुत एम्फेसाइज करके बोला था कि भाई ये वाले क्वेश्चन आपको जरूर देखने को मिलेंगे, वही एज it is question आए थे। देखो अभी हम देखेंगे कौन कौन से क्वेश्चन आए थे, राइट। तो चलिए शुरू करते हैं। एंड बिफोर स्टार्टिंग, इसी टाइप के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पर वीडियोस पाने के लिए और अपने AFCAT एंड एसएसबी की प्रिपरेशन से related important data and classes पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशंस को एक्टिव कर लीजिए, ओके, जिससे कि आपको आगे आने वाली क्लासेस मिलती रहें। और टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन कर लेना, because I keep on sharing important data on Telegram. देखो जैसा आपने देखा होगा टेलीग्राम और यूट्यूब पर जो मैंने क्विज कवर करवाए थे वो देखो एज it is question आए हैं उनमें से। देखो देखो मैं अभी आपको बताऊंगा कि कौन कौन से कैसे कैसे क्वेश्चन आए थे, हो सकता है आप भूल गए हो क्योंकि अभी आप एग्जाम देखा आए हो, राइट। देखो क्वेश्चन नंबर वन था कि ten wickets in an innings, ठीक है, अभी हाल ही में क्रिकेट में टेन विकेट्स एक इनिंग में किसने लिए हैं, तो ये लिए हैं एजाज पटेल ने, जो कि न्यूजीलैंड के एक स्पिन गेंदबाज हैं। और देखो बारह तारीख को आपका एग्जाम था, ट्वेल्थ ऑफ फरवरी को आपका एग्जाम था, और टेंथ ऑफ फरवरी को मैंने एक छोटी सी वीडियो बनाई थी which was of top ten current affairs, right, top ten current affairs, okay. और एक ही बनाई थी मैंने करंट अफेयर्स पर, मतलब इस तरीके से जो बनाई थी कि टॉप टेन करंट अफेयर्स। और देखो उस टॉप टेन करंट अफेयर्स की वीडियो का जो पांचवा क्वेश्चन था, देखो वो यही था, देखो ये उसी का स्क्रीनशॉट है, राइट। देखो बहुत अच्छे से हमने कवर किया था, बताओ किया था नहीं किया था। मैंने आपको देखो क्या बताया था कि टेन विकेट्स एक इनिंग में जो लिए जाते हैं वो बहुत ही रेयर होता है, बहुत ही रेयर, और जो रेयर होता है वो हमारे एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। देखो मैंने आपको बताया था कि इनसे पहले जिम लेकर और अनिल कुंबले ने भी ये कारनामा पहले किया हुआ है। अनिल कुंबले ने पाकिस्तान के अगेंस्ट किया था, राइट। तो देखो एज it is question है ये। और देखो इसी वीडियो का ये टॉप टेन क्वेश्चंस की जो वीडियो थी, इसका देखो जो क्वेश्चन नंबर एट था वो ये था, नोबेल पीस प्राइज 21। मैंने देखो बहुत एम्फेसाइज करके आपको बोला था कि ये जो नोबेल पीस प्राइज़ और नोबेल प्राइज़ लिटरेचर के फील्ड में जो है, ये दो कैटेगरीज बहुत ही इंपॉर्टेंट होती हैं, ये आपको ज़रूर पता होनी चाहिए, राइट। और देखो ये दोनों ही क्वेश्चंस मैंने ये देखो यूट्यूब पे ये वीडियो में भी कराए हैं, ये टॉप 10 में, और मैंने ये क्विज की फॉर्म में भी कराए हुए हैं। यदि आपने टेलीग्राम वगैरह को देखोगे, आप अच्छे से देखोगे, और जो मैंने यूट्यूब पर जो क्विज करवाए थे उसमें भी यदि आप देखोगे तो ये क्वेश्चंस मैंने कवर कराए हुए हैं। तो देखो ओनली टॉप 10 क्वेश्चंस में से आपके दो क्वेश्चंस आए हैं एज it is, एक क्वेश्चन नंबर 5 और एक क्वेश्चन नंबर 8। और देखो आप लोग मैराथन्स के पीछे भागे हुए थे, दो दो घंटे की, डेढ़ डेढ़ घंटे की आप जीके की मैराथन्स लगा रहे थे कि भाई top 100 expected questions, top 150 expected questions, right. यहाँ देखो ओनली टॉप 10 में से, जो कि हार्डली 15 मिनट्स की वीडियो थी, और मैंने ये टेंथ ऑफ फरवरी को मैंने इसीलिए जस्ट आपके एग्जामिनेशन से जस्ट पहले इसीलिए मैंने इसको पोस्ट किया था। क्यों? क्योंकि आपको फिर इसको रिवाइज करने में दिक्कत नहीं होगी, याद करने में दिक्कत नहीं होगी, आसानी से आपको ये याद हो जाएगा। अब देखो जिन लोगों ने इसको सीरियसली लिया था उन लोगों ने देखो मुझे एग्जाम से निकलते ही तुरंत मुझे मैसेज किए थे कि सर डायरेक्ट क्वेश्चंस आए हैं आपकी क्लासेस से। और जिन लोगों ने इसको सीरियसली नहीं लिया था तो उन्होंने नहीं लिया था, उनको ये लगा था कि भाई ये टॉप 10 वैसी मजाक चल रहा है, कि ये क्या टॉप 10 इसमें से क्या आएंगे, राइट। देखो रीज़न क्या है, because I was teaching you free of cost, और जो चीज़ फ्री में मिलती है उसकी कोई वैल्यू नहीं होती है, कोई उसको वैल्यू नहीं देता है। जहाँ पर आपको पैसे देने पड़ते हैं, जेब ढीली करनी पड़ती है, वहीं पर आपको थोड़ा सा क्यूरियोसिटी होती है, थोड़े से आप सीरियस होते हो। लेकिन जहाँ पर इंसान ऐसे ही अपने मन से ही आपकी हेल्प करने की कोशिश करता है तो वहाँ पर हम लोग ये सोचते हैं कि अपने किसी बेनिफिट के लिए कर रहा है, राइट। तो देखो जो बच्चे इनको पढ़ के गए थे उनका बहुत ही अच्छा हुआ है। ये देखो आपको डायरेक्ट क्वेश्चन देखने को मिले थे। अभी देखो अभी बात खत्म नहीं हुई है, अभी देखे जाओ, अभी और देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन देखो क्या पूछा गया था जीके के सेक्शन में, first female Rafale pilot of India, तो ये कौन थी? शिवांगी सिंह, राइट। और देखो मैंने सेकंड ऑफ फेब को डिफेंस करंट अफेयर्स की एक छोटी सी क्लास ली थी और मैंने बहुत एम्फेसाइज कर करके बोला था। मैंने देखो 3-4 क्लासेस ही ली थी ओनली डिफेंस करंट अफेयर्स की, और मैंने आपको हर बार जब मैं इंट्रो देता हूँ, जैसे ही मैं वीडियो स्टार्ट करता हूँ तब मैं इंट्रो देता हूँ डिफेंस में, तो मैं अक्सर बहुत ही एम्फेसाइज करके ये आपको इंट्रो देता हूँ कि भाई जो भी हम पॉइंट्स कवर करेंगे ये ब्लदरिंग नहीं होगा, ये 5 स्टार पॉइंट होंगे जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं और आपको इनसे एज it is questions देखने को मिलेंगे। तो देखो इस वीडियो का क्वेश्चन नंबर 4 जो था वो देखो यही था। क्वेश्चन नंबर 4 क्या था? यही था, ये शिवांगी सिंह वाला था। और देखो मैंने इसमें आपको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया था, मैंने आपको ये बताया था कि भाई इस स्क्वाड्रन का नाम क्या है, ये भी मैंने आपको बताया था, राइट। और देखो मैंने ये भी बताया था कि इसको अंबाला में ही क्यों डिप्लॉय किया गया है, इसका देखो मैंने आपको सिग्निफिकेंस बताया था कि भाई वहाँ से चाइना और पाकिस्तान दोनों के बॉर्डर्स नज़दीक हैं, राइट। बताओ ये सारी चीज़ें बताई थी नहीं बताई थी? ये देखो उस वीडियो का क्वेश्चन नंबर 4 है, एज it is question पूछा गया है, राइट। अब देखो जिन लोगों ने इनको अच्छे से देखा था उनका सीधा सीधा क्वेश्चन हो गया। और देखो ये मैथमेटिक्स और रीजनिंग में तो फिर भी कॉन्सेप्ट बेस्ड होता है, लेकिन जीके होता है अनप्रेडिक्टेबल, और यदि जीके में आपके एक दो क्वेश्चन भी मिल जाते हैं ना तो वो बहुत बड़ी बात होती है। देखो ये उस दिन की बात है, उसी दिन मैंने ये क्लास ली थी जिस दिन आ, मैंने आपको बोला था कि I have cancelled my birthday, it was my birthday that day, it was second of Feb. और जब मैंने बोला था कि I have faced an accident and having serious injuries in my head, but I am making videos by taking pain killers and energy boosters. ये देखो उसी दिन की बात है, उस दिन मैंने ये आपको क्लास दी थी, ये प्रोवाइड कराई थी।
और देखो इसका ये फोर्थ जो क्वेश्चन था ये एज it is आया था। मैंने आपको बोला था ना कि स्क्वाड्रन का नाम भी आप याद रखना, ओके। और देखो ये डिफेंस करंट अफेयर्स भी जो मैं कराता था, मैं ये एक महीने के ओनली टॉप टेन ही कराता था। आप देख लो, कोई भी वीडियो उठा के देख लो, उसमें मैं टेन क्वेश्चन ही कवर कराता था और ये सारे फाइव स्टार पॉइंट्स होते थे। और देखो आपसे पहले आपसे पहले वाले साइकिल्स में भी जिन लोगों ने ये current affairs, defence current affairs देखी थी, उनको पता थी उनकी इंपॉर्टेंस। मैंने आपको बोला भी था कि जो लोग पहले से फॉलो कर रहे हैं उनको इसकी इंपॉर्टेंस पता है, आपको एज it is questions देखने को मिलेंगे, राइट। और देखो आपको एज it is देखने को मिले हैं, ओके। अभी देखो यहीं तक बात खत्म नहीं होती है, अभी और देखते हैं, आगे देखते हैं। देखो अगला क्वेश्चन क्या था, थॉमस कप। थॉमस कप किससे रिलेटेड है? बैडमिंटन से रिलेटेड है। अब देखो मैंने फोर्थ ऑफ फरवरी को एक क्लास ली थी कि very very important trophies and cups, ठीक है, और इनको हमने निमोनिक टेक्निक से देखा था। तो देखो हमने बैडमिंटन की क्या टेक्निक देखी थी, देखो ये वाली देखी थी, बेड के ऊपर सुधीर का नारंगी चड्डा था, तो ये देखो था जो था इससे क्या बन रहा था, थॉमस कप बन रहा था, राइट। बताओ ये हमने देखा था नहीं देखा था? ये देखो एज it is आया है सेम क्वेश्चन। मैंने आपको बोला था ना, देखो जो भी हम कवर कर रहे हैं ये सभी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जितने भी हम कवर कर रहे हैं। आपके जो क्वेश्चंस आएंगे उसमें से 95% क्वेश्चंस आने के जो चांसेस हैं वो इन्हीं में से हैं, राइट। और देखो आपका एज it is question आया है, हमने देखो ये निमोनिक टेक्निक से याद किया था, राइट। अभी देखो अभी यहीं तक बात खत्म नहीं होती है, अभी देखो और देखो ये देखो क्वेश्चन नंबर फोर जो है पैटर्न ऑफ स्टार्स, ठीक है, पैटर्न ऑफ स्टार्स को क्या बोलते हैं, कॉन्स्टलेशन बोलते हैं। अब देखो जब मैंने आपकी रीजनिंग की सीरीज स्टार्ट करी थी तो मैंने सेवनटीन्थ ऑफ जनवरी को एक क्लास ली थी जिसमें मैंने क्विज कराया था ये ओड वन आउट का, ठीक है, क्लासिफिकेशन का मैंने एक क्विज कराया था ओड वन आउट का, और उसमें मैंने आपको बोला था कि सभी क्वेश्चंस को आप अच्छे से लगाना, अटेम्प्ट करना, आपको इसमें से एज it is question देखने को भी मिल सकते हैं और आपकी प्रैक्टिस भी होती चली जाएगी, ओके, और आपको ये भी पता चल जाएगा कि आप गलतियाँ क्या कर रहे हैं। ये देखो रीजनिंग की सीरीज़ की I think fourth video है, ठीक है, इस पर लिखा हुआ है क्विज, ठीक है। जब आप इसको देखोगे तो देखो इसमें क्वेश्चन नंबर जो सेवन है जो कि AFCAT -1 2013 में पूछा गया है, राइट। देखो मैंने ये कराया था आपको, ये देखो Virgo, Pisces, Cancer and Orion. इसमें मैंने देखो आपको क्या बताया था कि ऑप्शन नंबर ए, बी और सी जो है ये राशि से रिलेटेड है, लेकिन ये जो ओरियन है, ये ओरियन क्या है, ये स्टार की जो एक पोजिशन बनती है, कॉन्स्टलेशन जो बनता है, ये वो है, राइट, ये उससे रिलेटेड है। तो देखो ये एज it is question है नहीं है, देखो एज it is question आए हैं। और देखो आप लोग बड़े परेशान रहते थे कि सर हम ये पढ़ लें, वो पढ़ लें, यहाँ पढ़ लें, वो पढ़ लें, आपने बहुत मैराथन लगाई है, राइट। देखो मैं जो भी क्वेश्चंस कराता था वो सारे फाइव स्टार होते थे, बहुत ही सोच समझ के रिसर्च करके मैं हर क्वेश्चन को वहाँ पे सेट करता हूँ जो भी मैं क्वेश्चन कराता हूँ, ओके। देखो बेटा ये जो चेस्ट पर प्लस साइन लगा हुआ है ना, ये ऐसे ही नहीं लगा हुआ है, राइट। तो आपको अपने टीचर पे ट्रस्ट करना चाहिए। हमने इस AFCAT को बहुत अच्छे से देखा, बहुत करीबी से देखा है। अभी तो आपकी स्टार्टिंग है, अभी तो आपका फर्स्ट और सेकंड अटैम्प्ट ही है। हमने पूरे AFCAT की जर्नी को देखा है, then फिर एसएसबी की पूरी जर्नी को देखा है, then उसके बाद फिर मेडिकल की जर्नी को देखा है। So I have a very nice experience about it. अब देखो मैंने आपको जब स्ट्रेटजी कराई थी, स्ट्रेटजी में मैंने जब आपको देखो एक चार्ट बताया था जीके का, सारे टॉपिक्स मैंने आपको बताए थे कि भाई ज्योग्राफी में यहाँ से क्वेश्चन आएंगे, पॉलिटी से यहाँ से आएंगे, ट्राइब से क्वेश्चन आएंगे, कैपिटल से आएंगे, हेडक्वार्टर से आएंगे, ठीक है, सारा बताया था। देखो अभी मैं आपको वो चार्ट दिखाऊंगा, देखो उसी के अकॉर्डिंग क्वेश्चंस आए हैं, राइट। अब जो लोग मेरे को पहले से फॉलो कर रहे थे उन्होंने देखो उसी हिसाब से तैयारी की थी और उनके एग्जाम से निकलती तुरंत मेरे पास में मैसेज आए थे कि सर हमने एग्जाम फाड़ दिया, इट वॉज वेरी ईजी, कोई दिक्कत नहीं आई, बड़े आसानी से हमारे 200 के आसपास नंबर बन रहे हैं। ओके, अब देखो जिन लोगों ने पहली बार फॉलो किया था उनको अब इसकी इंपॉर्टेंस पता चलेगी। मैंने देखो आपको बोला था कि जिस दिन आप एग्जाम में बैठे होगे उस दिन आपको इन क्लासेस की इंपॉर्टेंस पता चलेगी, राइट। अब चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखो अगला क्वेश्चन क्या है, एक्सरसाइज मित्र शक्ति। तो ये इंडिया और श्रीलंका के बीच में होने वाली एक जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है। देखो ये मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था जब मैंने एक्सरसाइज शक्ति करवाया था इंडिया और फ्रांस के बीच में, तब मैंने ये पूछा था कि अच्छा चलो ये बताओ कि एक्सरसाइज मित्र शक्ति किन लोगों के बीच में, यानी कि किन कंट्रीज़ के बीच में कंडक्ट कराई जाती है। तो देखो मैं आपसे वीडियोस में बीच बीच में जो क्वेश्चंस पूछता हूँ ना, वो मैं वही पूछता हूँ जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि देखो सभी क्वेश्चंस पर वीडियो बनाना इतना आसान काम नहीं होता। तो इसी तरीके से क्वेश्चंस को ट्रांसफ़र किया जाता है। ओके, इसी तरीके से नॉलेज बढ़ती है। मैंने देखो आपको क्या बोला था कि यदि आपको नहीं पता है तो गूगल सर्च करो तब लिखना, इससे क्या होगा आपकी नॉलेज बढ़ेगी। और देखो ये इस तरीके से क्वेश्चन आ गया और ये मैंने क्विज में भी करवाया हुआ है, राइट। और देखो ज़्यादा टाइम नहीं मिल पाया, अदरवाइज दो महीने की और करंट अफेयर्स बच गई थी, मैं उसमें इसको भी करवा देता। जो पीपीटी बनी हुई है वो तैयार थी, बट मैं क्लास नहीं ले पाया था। ओके, देखो मैंने हर बार बोला था कि जो जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइजेज हैं ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तीन चार पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, वेन्यू कौन सा एडिशन किन दो कंट्रीज़ के बीच में, राइट। और देखो इसी तरीके से क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। ओके, अगला देखो क्या था, वर्ल्ड्स एनवायरनमेंट डे, ये देखो पाँच दिसंबर को मनाया जाता है, याद है आपको? ये क्वेश्चन मैंने कराया, याद है? ठीक है। और मैंने आपसे क्वेश्चन भी पूछा था आपसे, आ, ये इसी तरीके से क्लासेस में बीच में मैंने क्वेश्चन पूछा था कि अच्छा बताओ वर्ल्ड्स एनवायरनमेंट डे कब मनाया जाता है। देखो जिन लोगों ने सीरियसली सुना होगा, क्लासेस को अच्छे से लेते हैं, उनको पता होगा। और मैं आपको ये भी बोलता था कि भाई इन क्लासेस को स्किप मत किया करो, क्योंकि जो भी मैं बोल रहा हूँ, जो भी पॉइंट्स आपको कवर करा रहा हूँ, वो सभी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। वो क्रक्स है, ब्लदरिंग नहीं है, वो फालतू की चीज़ें नहीं है, बहुत सोच समझ की क्लास डिज़ाइन की गई होती है। ओके, और देखो अगला क्वेश्चन क्या था कि founder of the Mauryan dynasty, तो मौर्यन डायनेस्टी के फाउंडर थे चंद्रगुप्त मौर्य। देखो जब हमने वो चार्ट देखा था, इसमें मैंने बताया था आपको कि भाई यहाँ से हिस्ट्री में जो क्वेश्चंस आएंगे वो किस तरीके से आएंगे। और देखो ये डायनेस्टी पर मैंने कई सारे क्वेश्चंस कराए हुए हैं, टेलीग्राम पर भी और यूट्यूब के जो क्विज है उन पर भी। और मैं आपको देखो क्या बोलता था कि जिन जिन टॉपिक से मैं क्वेश्चंस करा रहा हूँ उन टॉपिक्स को आप तैयार कर लेना, वो आपको हिंट मिलना चाहिए कि मैं जिस टॉपिक पे क्वेश्चन करा रहा हूँ उसको आप तैयार कर लेना, राइट। तो देखो मैंने ये आपको बहुत अच्छे से बताया था कि इन टॉपिक से ये जो डायनेस्टी है इनके फर्स्ट रूलर और लास्ट रूलर, इनसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था, देखो recent book by Arundhati Roy, तो ये थी इंडिया द पैसेंजर जो आपके ऑप्शंस में थी। ओके, जैसा आप लोगों ने मुझे भेजा है, राइट। देखो ये भी मैंने आपको बताया था, चार्ट में बताया था, ये देखो लिस्ट में थी कि भी बुक से क्वेश्चन पूछा जाएगा। और मैंने आपको बताया था कि एक तो एंशिएंट एरा की बुक्स और जो मॉडर्न एरा की बुक्स हैं वो, और मॉडर्न एरा में तीन चार जो राइटर्स हैं उनकी बुक्स ज़्यादा पूछी जाती हैं, like Chetan Bhagat, Ruskin Bond and Arundhati Roy, ठीक है। तो देखो अरुंधति रॉय से क्वेश्चन आ गया और AFCAT में पहली बार नहीं पूछा जा रहा है ये अरुंधति रॉय से, ये इनका फेवरेट राइटर है, इस पर ये बार बार पूछते रहते हैं अरुंधति रॉय से, सलमान रुश्दी, रस्किन बॉन्ड, इनसे ये अक्सर पूछते हैं क्वेश्चन, इसीलिए मैंने आपको देखो बताया था। और देखो फिर से अरुंधति रॉय उन्होंने पूछ लिया। ओके, अगला क्वेश्चन देखो क्या था, Kaziranga national park is known for, ठीक है, यानी कि काजीरंगा नेशनल पार्क इस चीज़ के लिए फेमस है, तो ये वन हॉर्न राइनो के लिए फेमस है। देखो लिस्ट में मैंने बताया था ना कि भाई जितने भी नेशनल पार्क्स हैं इनको आप अच्छे से तैयार कर जाना ज्योग्राफी में, ओके। और देखो अगला क्वेश्चन क्या था, जनरल बिपिन रावत, ये बिपिन रावत है, ठीक है, general Bipin Rawat was awarded by, इनको पद्मा विभूषण से सम्मानित किया गया था पोस्टमसली इस बार 2022 में, राइट। देखो अवार्ड्स एंड ऑनर में मैंने बताया था ना आपको कि भाई ये ये अवार्ड्स पूछे जाएंगे, पद्मा अवार्ड्स बताए थे, खेल रत्न अवार्ड्स बताए थे, सिविलियन अवार्ड्स जितने भी होते हैं ये सब बताए थे। पद्मा अवार्ड्स क्या हैं, ये सेकंड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है, ठीक है, आफ्टर भारत रत्न। पहले नंबर पर भारत रत्न, दूसरे नंबर पर पद्म विभूषण और तीसरे पे पद्म भूषण और चौथे पे पद्मश्री, राइट। अगला क्वेश्चन देखो क्या था कि not a transfer aircraft, चार ऑप्शंस दिए हुए थे, उसमें से एक था, तीन जो थे, देखो क्वेश्चन क्लियर नहीं है, कुछ लोग बोल रहे हैं कि ये ऐसे था कि कौन सा ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट है, कुछ लोग ये बोल रहे हैं कि क्वेश्चन ये था कि कौन सा ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट नहीं है, राइट। तो देखो ये ऑप्शंस पर डिपेंड करता है, जैसा मुझे बताया गया है तो उसमें ये था कि तीन ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट थे और ये जो डोर्नियर है ये ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट नहीं है, ये सर्वेलांस, ठीक है, सर्वेलांस के उसमें ये इस्तेमाल किया जाता है, specially being used by Indian navy, right. अगला क्वेश्चन देखो क्या था, हॉर्नबिल फेस्टिवल ये नागालैंड में मनाया जाता है। देखो मैंने बताया था, मैं एम्फेसाइज कर करके बोलता था कि भाई ये जो फेस्टिवल्स हैं और जो ट्राइब्स हैं और जो टेम्पल्स वगैरह हैं इनसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, कैपिटल्स, करेंसी एक्सेट्रा, इनसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, राइट। तो देखो आपका ये फेस्टिवल से आ गया। और देखो इन टॉपिक्स को मैं कराने वाला था, मैंने देखो आपको बोला था कि भाई आपको टीचर का इंतजार नहीं करना चाहिए, मैंने आपको टॉपिक बता दिए, आप इनको तैयार करो, आपको टीचर से चार कदम आगे चलना चाहिए कि सभी टॉपिक्स को वीडियोज़ की फॉर्म में कवर कराना बहुत ही मुश्किल काम है, क्योंकि एक छोटे से टॉपिक पर वीडियो बनाने में बहुत टाइम लगता है, राइट। लेकिन मैंने कहा था कि फिर भी मैं अपना बेस्ट दूंगा, जितने मुझसे हो सकेंगे इतने मैं करा दूंगा, बाकी आप पहले से तैयार करते रहिए गूगल विकीपीडिया की मदद लेके, ओके। तो देखो जिन लोगों ने मेरी बात मानी थी उनको कोई भी दिक्कत नहीं हुई है, बड़े आसानी से उनका पेपर क्लियर हो रहा है, कोई भी टेंशन नहीं है। बाकी लोग बोल रहे हैं ना कि सर कट ऑफ कम जाएगी, कुछ भी नहीं है, बहुत सारे लोगों का बहुत अच्छा पेपर गया है, जो मेरे स्टूडेंट्स थे उनका ही बहुत अच्छा गया, तो बाकी लोगों का और भी होंगे पूरे इंडिया में, ठीक है, तो उनका कितना अच्छा गया होगा ये पेपर। अगला क्वेश्चन देखो क्या था, organism that performs all functions, ठीक है, हमारे बॉडी में वो कौन से ऑर्गेनिज्म हैं जो कि सभी फंक्शंस को परफॉर्म करते हैं, तो देखो ये होगा यूनिसेलुलर, ठीक है, ये बायोलॉजी का क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखो क्या था, नेशनल वोटर्स डे किस दिन मनाया जाता है, तो देखो ये ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जनवरी को मनाया जाता है। मैंने देखो आपको बोला था कि अभी ये पिछले जो तीन चार महीने के जो डेज है ना, इनको आप याद कर लो, ये करंट में भी रहेंगे और इनसे ही क्वेश्चन पूछे जाने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो देखो उसने पहला वाला हमने देखा था वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे पाँच दिसंबर को, ये है national voters day twenty fifth of January, okay. तो देखो ये आपके पिछले तीन चार महीने का, तीन चार महीने भी कहाँ, पिछले दो ढाई महीने का ही है ये देखो। तो देखो इस तरीके से आपको तैयारी करनी चाहिए। यदि आपको देखो you should देखो you should not take things lightly. If somebody is trying to guide you, if somebody is trying to help you, so please take it seriously, ठीक है, don't take it lightly. मैंने देखो काफ़ी एम्फेसाइज करा था कि भाई मैथमेटिक्स की आप सीरीज़ को जरूर देख के जाना, वो आपके लिए बहुत मदद करेगी। उसमें इस तरीके से कॉन्सेप्ट को क्लियर किया गया है कि कोई कमज़ोर से कमज़ोर स्टूडेंट है जिसकी मैथमेटिक्स बिल्कुल वीक है, उसके भी वो सारे टॉपिक्स फेवरेट टॉपिक्स बन जाएंगे। जिन लोगों ने सीरियसली इसको लिया था वो बेटा बहुत अच्छा परफॉर्म करके आए हैं, लेकिन फिर भी कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने उसको सीरियसली नहीं लिया था, तो उनको डर लग रहा है, अभी भी उनको डर लग रहा है। अब देखो यदि वो क्लास देख के भी यदि आपको डर लग रहा है ना, तो फिर मैथमेटिक्स को समझना फिर आपके लिए मुश्किल है, ठीक है। बिल्कुल बच्चों की तरह पढ़ाया गया है, आप देख लेना अगली बार जब आप जाओ AFCAT का एग्जाम देने तो आप उनको जरूर देख के जाना। Maybe I will not be available for you for the next attempt, ठीक है, तो आप उनको जरूर देख जाना। इसलिए मैंने बहुत तबीयत से उनको एक्सप्लेन किया था, क्योंकि मुझे पता था बच्चों को सबसे ज़्यादा जो दिक्कत हो रही है मैथमेटिक्स में हो रही है और कोई पढ़ा भी नहीं रहा है मैथमेटिक्स को इतने अच्छे से। So that's why I so that's why so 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 that's why I put more efforts on mathematics. So that so so that's why I put more methods in mathematics, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो क्या था, when moon is nearest to the earth, तो ये जो टर्म बनती है इसको क्या बोलते हैं, तो देखो इसको बोलते हैं the perigee, right. ये तो देखो बहुत ही कम लोग कर पाए होंगे, हर किसी को पता नहीं होता क्योंकि यहाँ पर इतना ध्यान जाता नहीं है। ये तो देखो ये तो देखो ये तो देखो काफ़ी लोगों को दिक्कत आई होगी इसमें, क्योंकि सभी लोग इतना क्लोजली देखते नहीं है। जो लोग थोड़ा अच्छे से तैयारी कर रहे थे वो लोग इसका आसानी से जवाब दे देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या था, director of movie Sardar Udham Singh. तो देखो इसके जो डायरेक्टर थे वो थे मिस्टर सुजीत सरकार, राइट। देखो जब मैंने आपको पहली वाली Shift का जो Analysis कराया था, मैंने आपको ये बताया था कि जिस पैटर्न पे पहली वाली Shift में क्वेश्चंस पूछे जाएंगे उसी में दूसरी, तो, कि जिस पैटर्न कि जिस पैटर्न पर पहली वाली Shift में या पहले वाले डे पर क्वेश्चन पूछे जाएंगे उसी पर अगले वाले डे और अगली वाली Shift में पूछे जाएंगे, राइट। तो देखो मैंने आपको बोला था ना कि ये जो मूवी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो देखो मूवी से रिलेटेड वो पूछ रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या था, इंटरनेशनल स्कूल कम्स अंडर, ठीक है। तो देखो इंटरनेशनल स्कूल जो होगा वो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंडर आता है, लेकिन ये देखो एच आर डी भी है, कहीं कहीं पे मैं देख रहा हूँ एच आर डी भी लिखा हुआ होता है, तो आप इसको एक बार क्लेरिफाई कर लेना, राइट। मैं देखो जल्दबाजी में इसको तैयार करके आपको बता रहा हूँ जिससे कि आपको मदद मिल सके अपने एग्जामिनेशन के लिए। ओके, अगला क्वेश्चन देखो क्या था, वो कंट्री कौन सी है जिसने कि अपने आर्मी में ट्रांसजेंडर पर्सनल्स को अलाउ किया है। तो देखो ये कंट्री है यूएसए। यूएसए एक ऐसी पहली कंट्री है जिसने कि जो बाइडन के एरा में, जो बाइडन की प्रेसिडेंसी में ट्रांसजेंडर्स को यूएस आर्मी में एज पर्सनल अलाउ किया है। और यदि ये बोले कि बिना पर्सनल यानी कि पहली बार, तो ये क्या है, नीदरलैंड ने, ठीक है। उसमें देखो पर्सनल वर्ड नहीं होगा, ये ये पर्सनल वर्ड नहीं होगा। तो पहली बार की पूछे तो वो नीदरलैंड, वो काफ़ी पुरानी बात है, लेकिन ये करंट का क्वेश्चन है ज़्यादा। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, the USA. अगला क्वेश्चन देखो क्या था, गुरु घासीदास नेशनल पार्क, ठीक है। तो ये है छत्तीसगढ़ में, देखो बताया था मैंने ये नेशनल पार्क, और इस पर नेशनल पार्क से रिलेटेड मैं आपको क्विजेज भी प्रोवाइड कराता था। अगला क्वेश्चन देखो, NaCl ये NaCl में किस टाइप का बॉन्ड बनता है? NaCl क्या है? ये नमक है जो कि हम अपनी डेली लाइफ में यूज़ करते हैं, ठीक है। तो देखो इसका जो बॉन्ड बनता है वो बनता है आयनिक बॉन्ड। सोडियम की वैलेंसी होती है प्लस वन और क्लोरीन की होती है माइनस वन, राइट। और ये जो सोडियम है ये एक मेटल है और क्लोरीन नॉन मेटल है, तो मेटल और नॉन मेटल के बीच में जो बॉन्ड बनता है वो आयनिक बॉन्ड बनता है। ये केमिस्ट्री का क्वेश्चन है, बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, जो लोग साइंस से हैं उनके लिए कुछ भी नहीं है ये, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 21 देखो क्या था कि एसआई यूनिट ऑफ टॉर्क। देखो मैंने आपको यूनिट के क्वेश्चन बताए थे और मैंने बहुत एम्फेसाइज करके बोला था, मैंने देखो बोला था कि मैं जो जो टॉपिक्स पर मैं आपको ये क्विजेज प्रोवाइड करा रहा हूँ टेलीग्राम और यूट्यूब पर, इन इन टॉपिक को आप तैयार करके जाना। तो देखो इसमें इसने ये टॉर्क की यूनिट पूछ ली, एसआई यूनिट, तो ये होती है न्यूटन मीटर, ओके। और देखो अगला क्वेश्चन क्या पूछा उसने, एक और जो पूछा है वेयर अबाउट बुक जो है इसके ऑथर कौन है, तो ये है जंपा लहरी जी, ठीक है। इस बार देखो जो एंशिएंट एरा की बुक्स थी वो अभी तक नहीं पूछी हैं, हो सकता है आगे आने वाली शिफ्ट में पूछ ले, जो अभी रिसेंट बुक्स हैं उनसे पूछ रहे हैं वो क्वेश्चंस। अगला क्वेश्चन देखो क्या था, rule amendment is introduced by. तो देखो रूल अमेंडमेंट जो है किसी भी हाउस में इंट्रोड्यूस किया जा सकता है, कोई सा भी हो, लोकसभा हो या राज्यसभा हो, ठीक है। और देखो जब मैंने आपको पॉलिटी का मैं बता रहा था ना उस लिस्ट में जो टॉपिक्स की जो लिस्ट थी उसमें जब मैं पॉलिटी के बता रहा था कि यहाँ यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो उसमें मैंने आपको देखो बताया था कि पार्लियामेंट में कोई भी विधेयक किस तरीके से पारित होता है, प्रेसिडेंट की पावर्स क्या होती हैं, एज क्या होती है, ठीक है, कौन किसको अपॉइंट करता है, ये सारी चीज़ें मैंने बताई थी आपको। देखना आप उस वीडियो को एक बार देखना अच्छे से, ठीक है। तो देखो ये चीज़ें मैंने उसमें कवर कराई थी, देखो इसी हिसाब से ये क्वेश्चन आए हैं। और क्वेश्चन देखो क्या था, बोगी एंड डबल बोगी, ये किससे रिलेटेड है, ये देखो गोल्फ से रिलेटेड है। देखो सारे वही हैं जो हमने स्ट्रेटजी में जो टॉपिक्स कवर करे थे ना, जो लिस्ट चार्ट देखा था, देखो सारे उसी के हिसाब से क्वेश्चन हैं, बस आपको तैयार करने की जरूरत थी। और क्वेश्चन देखो क्या था कि बिगेस्ट रेलवे ब्रिज ये कहाँ पर है, ठीक है, कौन सा है, तो देखो ये जम्मू एंड कश्मीर में चिनाब रिवर पर बना हुआ है, जो कि 1315 मीटर्स लॉन्ग है। अब देखो ये चिनाब रिवर पर मैंने कई बार आपको क्वेश्चन कराए हैं। मैंने क्या कराए हैं कि ये सलाल प्रोजेक्ट और दुलहस्ती प्रोजेक्ट ये किस रिवर पर सिचुएटेड है, तो ये चिनाब पर है, ओके। ये देखो मैंने क्यों कराए थे, क्योंकि चिनाब रिवर जो है ये बहुत ही, इस पर जो भी हमारा काम चल रहा है वो डिस्प्यूटेड रहता है इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, और ये यूनाइटेड नेशंस तक जाती है इसकी बात, ये जो हमारे सलाल वाटर प्रोजेक्ट हैं और दुलहस्ती वाटर प्रोजेक्ट हैं, ठीक है। So Pakistan keeps on protesting, ठीक है। तो इस पर जो भी ये चीज़ें हो रही हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो देखो इसने ये ब्रिज पूछ लिया। तो देखो चिनाब रिवर पर जो भी चीज़ें होती रहती हैं, जो भी एक्टिविटीज़ होती रहती हैं, वो आपके एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट होती हैं। और देखो चिनाब रिवर पर AFCAT में ये पहली बार क्वेश्चन नहीं पूछा गया, कई बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है, हमारे टाइम पे कई बार पूछा जा चुका है। ये सलाल और दुलहस्ती वाटर प्रोजेक्ट जो हैं ये ऑलरेडी पूछे जा चुके हैं आपके AFCAT के एग्जामिनेशन में, ठीक है। तो देखो ये तो थे जीके के क्वेश्चन जो कि आप लोगों ने भेजे थे। इसके बाद में देखो अब थोड़े से रीजनिंग के देख लेते हैं। रीजनिंग में देखो क्या था, ऑर्नामेंट, रिंग और डायमंड रिंग, ये था वेन डायग्राम का क्वेश्चन। तो, तो देखो इसको हम कैसे करेंगे, ऑर्नामेंट का एक ये सर्कल बनेगा, ओके, और ऑर्नामेंट के अंदर क्या आती है, रिंग आती है। अब उसने क्या बोला है कि डायमंड रिंग, तो यानी कि डायमंड जो होगा वो रिंग में ही होगा, तो यानी कि वो जो रिंग होगी वो भी रिंग के अंडर ही आएगी। देखो रिंग में अब कई टाइप की रिंग होगी, एक होगी रूबी वाली रिंग, एक होगी डायमंड वाली रिंग, एक होगी सिंपल वाली रिंग। तो ये किस में आएंगी, ये रिंग में ही आएंगी। तो देखो इस तरीके से वेन डायग्राम बनेगा। देखो इस टाइप के क्वेश्चन हमने करे थे, वेन डायग्राम का हमने कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से कवर किया था, यदि आपने वो क्लासेस देखी हैं, ओके। अगला क्वेश्चन देखो क्या था, I M A is to Dehradun then N D A is to Khadakwasla. I M A क्या है, इंडियन मिलिट्री एकेडमी, ये कहाँ पर है, देहरादून में। जब आप आर्मी के लिए सिलेक्ट होते हैं तो आपकी जो ट्रेनिंग होती है वो एक साल की, एक सवा साल की, जितनी भी फिफ्टी टू समथिंग वीक्स की जो होती है वो कहाँ पर होती है, देहरादून में होती है। और देखो I M A किसके थ्रू जाते हैं हम, सी डी एस के थ्रू। और जब हम एन डी ए से सेलेक्ट होते हैं तब हमारी ट्रेनिंग होती है खड़गवासला पुणे महाराष्ट्र में, ठीक है। और एयरफोर्स की कहाँ पर होती है, ये होती है डुंडीगल हकीमपेट। जब आप सेलेक्ट हो जाओगे तो you will have to go to Hakimpet, ठीक है, डुंडीगल, वहाँ पर आपकी ट्रेनिंग होगी, राइट। तो हमारे इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, खड़गवासला होगा। ये पूछा था उसने, ये मैंने लिख दिया है, यहाँ पर आंसर ही लिख दिया है, ठीक है। अब देखो इसके अलावा इंग्लिश के कुछ क्वेश्चंस थे, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन से क्या क्वेश्चन था जो कि आप लोगों ने भेजे हैं, हु स्पेंड मोर मनी, ठीक है। तो देखो जो ज़्यादा मनी स्पेंड करता है उसको बोलते हैं हम स्पेंड थ्रिफ्ट, राइट। और देखो और ईडियम्स, और ईडियम्स और फ्रेजेस में देखो क्या था, कूल वंस हील्स। तो देखो कूल वंस हील्स का मतलब होता है डेलिबरेटली वेट करना, किसी भी चीज़ का डेलिबरेटली वेट करना। इसके अलावा और क्या था ईडियम एंड फ्रेजेस में, गेट वन सेल्फ टुगेदर। देखो गेट वन सेल्फ टुगेदर का मतलब हो क्या होता है, अपने आप को एक सेंसिबल और एक गुड वे में, अच्छे वे में अपने आप को कंट्रोल करना, कंडक्ट करना, ठीक है। और देखो लीड एस्ट्रे, एस्ट्रे का मतलब क्या होता है, गुमराह करना, यानी कि गुमराह करके किसी आदमी का बेवकूफ़ बनाना, गुमराह करके उसको आ, मतलब धोखे में रखना, ठीक है। तो उससे देखो क्या होगा, जो रिजल्ट होगा वो उस इंसान का बेकार होगा, ठीक है। तो लीड एस्ट्रे यानी कि रॉन्ग वे में किसी को गाइड करना। तो ये था आपका इडियम्स एंड फ्रेजेस से। ओके, देखो मैंने आपको बोला था कि इडियम्स और फ्रेजेस और वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन जो होते हैं ये आसान होते हैं, इनको पढ़ने में भी मज़ा आता है और आप इनको देख के ही वर्ड से भी आप हिंट निकाल लेते हैं जो ये दिए हुए होते हैं। लेकिन ये जो सिनोनियम्स और एंटोनियम्स होते हैं इनमें थोड़ी दिक्कत आती है, लेकिन फिर भी मैंने आपसे ये बोला था कि एक दो आपसे बन जाएंगे क्योंकि एक दो उसमें ईजी होते हैं, तो ज़्यादा टाइम स्पेंड मत करना आप सिनोनियम्स और एंटोनियम्स पे, राइट। इसके बाद में देखो एंटोनियम्स क्या पूछे थे, इम्पेयर, इम्पेयर का मतलब क्या होता है, खराब होता है। हिपोक्रेसी का मतलब क्या होता है, पाखंडी होता है। अमलगम का मतलब क्या होता है, मिक्सचर होता है, ठीक है। तो अपोजिट क्या होगा, उसको मतलब अलग अलग करना, सेपरेट करना, ठीक है। एक्सोनरेट ये थे, ये आपके देखो एंटोनियम थे। और यदि सिनोनियम की बात करें तो डोरमेंट एंड इनएविटेबल, ये आपके सिनोनियम थे जो कि आप लोगों ने भेजे हैं, ठीक है। अब देखते हैं देखो मैथमेटिक्स, मैथमेटिक्स में तो बेटा मजा ही आ गया, कोई भी दिक्कत नहीं हुई, सीधे सीधे एज it is question आए थे। देखो ये वही क्वेश्चन है जो आप लोगों ने भेजे हैं, ठीक है, टेलीग्राम पर जो आप लोगों ने भेजे हैं मैंने वही लिए हैं, ठीक है। देखो क्या था क्वेश्चन, एक क्वेश्चन क्या था, two watches are sold, one at twenty three percent loss and one at twenty three percent gain. देखो ये मैंने कराया था आपको, प्रॉफिट एंड लॉस में ये एक स्टैंडर्ड फॉर्म थी, एक स्टैंडर्ड फॉर्म थी। और देखो इसका एक फॉर्मूला मैंने बताया था आपको कि भाई इसमें इस तरीके से वैल्यू पुट करनी है, x minus y minus x y upon hundred, ठीक है। और इसमें ऑलवेज आपको क्या होगा, लॉस होगा। जब ये दोनों जो रेट हैं ये इक्वल हो, इसमें हमेशा आपको लॉस होगा। देखो आप याद करो, मैंने आपको देखो कराया था, ये क्वेश्चन कराया था। और देखो अभी मैंने ये इलेवंथ ऑफ फेब्रुअरी को जस्ट वन डे बिफोर मैंने कंप्लीट मैथमेटिक्स का रिवीजन कराया था कि complete mathematics quick revision in just twenty five minutes. आपने यदि वो देखा होगा तो मैंने ये देखो सारी चीज़ें बड़ी तेज़ी से फटाफट फटाफट कवर कराई थी और आपको ये फॉर्मूलेज भी याद कराए थे कि फॉर्मूलेज आपको याद कैसे करने हैं। तो देखो ये स्टैंडर्ड फॉर्म पे है ये क्वेश्चन। मैंने आपको बोला था ना कि भाई स्टैंडर्ड फॉर्म पे जो है उनको आप ये फॉर्मूलाज को आप प्लीज़ याद कर लो। जब मैं ये कॉन्सेप्ट कवर कराता था, टॉपिक को स्टार्ट करता था, तो सबसे पहले मैं इन चीज़ों को कवर कराता था जो भी स्टैंडर्ड फॉर्म थी, राइट। आप देखना, क्लासेस देखना, वो आपको हमेशा काम करेंगी लाइफ में, आगे तक हमेशा काम करेंगी जब भी आपको मैथमेटिक्स की जरूरत पड़ेगी। अगला क्वेश्चन देखो क्या था कि यदि ए की वैल्यू बी से एक्स परसेंट ज़्यादा है तो बी की वैल्यू ए से कितने परसेंट कम है। देखो ये भी वही स्टैंडर्ड फॉर्म है। बताओ बेटा, परसेंटेज वाला क्वेश्चन है ये, बताओ मैंने कवर कराया था नहीं कराया था। कॉन्सेप्ट में भी देखो मैंने आपको इसका फॉर्मूला याद कराया था, स्टार्टिंग में बिगिनिंग में ही हमने ये कवर करा था। और फिर इस पर हमने एक क्वेश्चन भी देखा था, देखो ये क्वेश्चन जो आप अभी देख रहे हैं, ओके कुछ भी नहीं है, देखो ये वही है आर अपॉन हंड्रेड और plus minus R into hundred percent, बस यही है, यही करना था, कुछ भी नहीं करना था, कुछ सेकंड्स का क्वेश्चन है। ये देखो शॉर्ट ट्रिक्स थी जो मैंने आपको बताई थी। इसके अलावा देखो एवरेज में क्या क्वेश्चन पूछा था कि उसने दो गलत नंबर उसमें डलवाए थे, फिर उनको निकलवा रहा था, उनको करेक्ट करवा रहा था, तो बोल रहा था कि नया एवरेज क्या बनेगा। देखो ये मैंने आपको कराया था, मैंने आपको बताया था ना कि एवरेज का एक ही फॉर्मूला है और यही फॉर्मूला पूरे टॉपिक को निपटाएगा, इसी में वो उथल पुथल मचवाएगा, ठीक है, इसी में करवाएगा। और देखो ये क्वेश्चन हमने देखा था, देखो ये वाला क्वेश्चन हमने क्लास में सॉल्व किया था, नहीं किया था। जिन लोगों ने क्लासेज अच्छे से लगाई थी उन लोगों का एग्जाम बैंग बैंग गया है, ठीक है। मेरे पास में अभी इतने मैसेज आ गए कि मैं अभी उनको पढ़ भी नहीं पा रहा हूँ, मेरे पास में इतना टाइम भी नहीं है। तसल्ली में फुर्सत में मैं पढ़ूंगा जब आपका एग्जाम ये कंप्लीट हो जाएगा आ, तीनों दिन का, ठीक है। तो देखो इस तरीके से ये मैथमेटिक्स में क्वेश्चन था। और और भी अच्छी बात थी कि पहले तो अठारह क्वेश्चन ही होते थे, अब तो बीस हो गए हैं, तो आपको आती हुई चीज़ें हैं उसके नंबर ऑफ क्वेश्चंस बढ़ गए। और देखो क्वेश्चन किस पे था, टाइम एंड डिस्टेंस पर, और उसमें पूछ रहा था कि एवरेज स्पीड। ये देखो मैंने जो ग्यारह तारीख को जो मैंने आपको क्विक रिवीजन कराया था ना, मैंने इस पर क्लास नहीं ली थी, अलग से स्पेशल क्लास नहीं ली थी, लेकिन ये टॉपिक छूट रहा था और मैंने आपको बोला था कि मैंने प्रॉमिस किया था कि मैं आपको इसको एग्जाम से पहले करा दूंगा। तो मैंने ग्यारह तारीख को इलेवंथ ऑफ फेब को एक क्विक रिवीजन की जो मैंने क्लास ली थी मैथमेटिक्स की, उसमें मैंने इसके कॉन्सेप्ट को अच्छे से कवर कर दिया था, ठीक है। और बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, कोई भी दिक्कत नहीं थी, और देखो बच्चे बड़े आसानी से करके आ गए, राइट। अगला क्वेश्चन देखो क्या था कि यदि साउथ वेस्ट को नॉर्थ बोलें तो नॉर्थ ईस्ट को क्या बोलेंगे। देखो इसको हम कैसे करेंगे, ये भी देखो मैंने आपको ग्यारह तारीख को इसका कॉन्सेप्ट बताया था कि भाई इस तरीके से बनाना है। हालांकि क्वेश्चन मैंने वो डायरेक्शन सेंस वाला कराया था, लेकिन मैंने ये चीज़ आपको बताई थी कि जब भी ऐसा क्वेश्चन हो तो आपको इस तरीके से ड्रॉ करके करना है। देखो नॉर्मली हम क्या करते हैं, ये करते हैं ना हम north south east and west, ठीक है, ये चीज़ हम करते हैं। अब वो देखो क्या कर रहा है, वो बोल रहा है कि ये वाली जो एरिया है, ये वाला जो क्वाड्रेंट है, इसमें इसको हम नॉर्थ बोलें तो ये क्या होगा, यानी कि साउथ वेस्ट को यदि हम नॉर्थ बोलें तो नॉर्थ ईस्ट क्या होगा। बेटा कॉमन सेंस की बात है, कुछ भी नहीं करना है। बताओ यदि ये नॉर्थ होगा तो इसका अपोजिट क्या होगा, देखो इसको पूछ रहा है तो ये साउथ होगा। बताओ क्या दिक्कत है इसमें, कुछ भी नहीं है। और देखो यदि इसमें और थोड़ा डिफिकल्ट बनाता तो चलो इसके कॉन्सेप्ट को भी समझ लेते हैं कैसे करता है ये। देखो इसने देखो क्या करा, यहाँ पर है ये नॉर्थ, ठीक है, इसने इसको एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में 135 डिग्री घुमाया तो ये यहाँ पर आया, ठीक है। नॉर्थ यहाँ से घूम के यहाँ पर आया तो देखो ये यहाँ से घूम के यहाँ पर जाएगा, बताओ जाएगा नहीं जाएगा। ये यदि 135 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमेगा तो देखो ये साउथ यहाँ से घूम के यहाँ पर आ जाएगा। ओके, इसने देखो इस तरीके से घुमाया है और ये है आपका इमेजिनेशन का काम। इसमें इसने आपकी इमेजिनेशन चेक करिए कि आप किस तरीके से इमेजिन कर पाते हो। तो देखो यदि ये नॉर्थ होगा तो ये साउथ होगा। कितना आसान क्वेश्चन है, बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, इसके मिल रहे थे आपको 3 नंबर, राइट। अगला क्वेश्चन देखो एक और क्या था, ये था कि there is a row of 17 people, every second person is a woman, the queue ends with a woman, calculate the number of man in the queue. देखो ये क्वेश्चन मुझे सही नहीं लग रहा है, ये कंप्लीट क्वेश्चन नहीं है, इतना सिंपल क्वेश्चन नहीं हो सकता है, ये तो बड़े आसानी से हो जाएगा, ठीक है। एक एंड से वुमेन स्टार्ट हो रही है और वो ऑल्टरनेटिवली बैठे होंगे, राइट। ये देखो पूरा क्वेश्चन नहीं है, कंप्लीट नहीं है, ठीक है, लेकिन देखो इस टाइप से क्वेश्चन था तो ये मैंने इसलिए कवर कर लिया है जिससे कि आपको हिंट मिल जाए। तो ये है AFCAT 1 2022 का ट्वेल्थ ऑफ फरवरी का जो आ, ये एग्ज़ाम हुआ था, सेकंड Shift का जो हुआ था, जो कि आप लोगों ने मुझे क्वेश्चन भेजे थे, उसके बेसिस पर हमने ये देखो Analysis किया है और आपको ये हिंट मिल रहा होगा कि किन किन टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, जिन जिन टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं आप उन टॉपिक्स को तैयार करना। और देखो यदि आपका पेपर अच्छा नहीं गया है, पहली बात तो आपको रिजल्ट तक वेट करना चाहिए, ठीक है। यदि अच्छा नहीं गया है तो किस्मत नहीं लुट गई है, ज़िंदगी खत्म नहीं हो गई है यहीं पर, अभी और भी अटैम्प्ट हैं, अभी तो स्टार्टिंग है, ठीक है। Twenty five and half years तक आप दे सकते हो, छब्बीस साल तक इसकी मैक्सिमम लिमिट होती है, राइट। तो अगली बार और अच्छे से आप इसमें एफर्ट्स डालना, ओके। और देखो मैं कोशिश करूंगा यदि मैं अवेलेबल रहता हूं तो मैं आपकी बहुत अच्छे से तैयारी करवाऊंगा इस बार। इस बार तो मैंने पहली बार ही कोशिश करी थी थोड़ा अच्छे से शिद्दत से तैयारी कराने की, राइट। क्योंकि देखो मुझे अपना ऑफिस जाना होता है, ऑफिस के बाद में जो मेरे पास में एक्स्ट्रा टाइम मिलता है मैं उसमें आप लोगों की मदद करता हूँ। मैंने ये कोई बिजनेस के पर्पज़ से नहीं खोला हुआ है, I am doing it just for helping you guys, ठीक है, जिससे कि आपको हेल्प मिल सके। क्योंकि मुझे पता है I have gone through this stage कि भी किस तरीके से दिक्कतें आती हैं और कैसे कैसे हमारी एज निकलती हुई चली जाती है, हम छोटी छोटी गलतियाँ करते हैं। Then I thought that क्यों ना भाई अपने एक्सपीरियंस को आप लोगों के साथ में शेयर किया जाए, जिससे कि आप अपने गोल को, अपनी ड्रीम्स को जल्दी फुलफिल कर लें, ठीक है। क्योंकि देखो रिटर्न एग्जामिनेशन कुछ भी नहीं है, रिटर्न कुछ भी नहीं है। मेन बैटल जो आपकी स्टार्ट होती है वो होती है एसएसबी से। एसएसबी में दिक्कतें आती हैं, ठीक है। एसएसबी की जो तैयारी होती है इसमें बहुत कुछ आपको पढ़ना होता है देश दुनिया के बारे में, जो भी करंट में चल रहा है, ये तो कुछ भी नहीं है। और देखो जिन लोगों का पेपर अच्छा गया है उनको लाइटली लेने की ज़रूरत नहीं है, आपको अपने एसएसबी के बारे में सोचना शुरू कर देना चाहिए। और आगे आने वाली क्लासेस में मैं आपको एसएसबी की स्ट्रेटजीज और प्लानिंग बताऊंगा कि किस तरीके से आपको तैयारी करनी चाहिए, मेरा क्या एक्सपीरियंस था when I got recommended in SSB, राइट। तो मैं उन सभी चीज़ों को बताऊंगा क्या ट्रिक्स और टेक्निक्स होनी चाहिए वहाँ पर, आपको किस तरीके से प्रेजेंस ऑफ माइंड वहाँ पर शो करना चाहिए जिससे कि आप अपने असेसर को इम्प्रेस कर सकें, राइट। तो देखो वो सभी वीडियोस पाने के लिए चैनल को आप सब्सक्राइब कर लेना और लाइक और शेयर कर देना इसको, ठीक है। And all the very best, don't worry, and that's all for today, bye for now.